क्योंकि युवाओं में भी अवेयरनेस ठीक है हमें दिखाई दे रही है, इन्वेस्टमेंट्स की ओर रुझान उनको दिखाई दे रहा है, लेकिन साथ ही जो हमारे ट्रेडिशनल फाइनेंशियल प्लानिंग और इन्वेस्टमेंट्स को लेके जो चीज़ें चल रही थी, जो गोल्स चल रहे थे, उनमें भी बदलाव आता हुआ हम देख रहे हैं। आजकल हम गिग इकॉनमी की बात कर रहे हैं, आजकल हम Early Retirement की बात कर रहे हैं, फायर कॉन्सेप्ट युवाओं में बहुत ज़्यादा प्रचलित होने लगा है। रिटायरमेंट एज अ कॉन्सेप्ट, मतलब रिटायरमेंट का मतलब ये हो गया है कि हम एक नौकरी छोड़ देंगे लेकिन हम कमाना नहीं छोड़ेंगे। हम शायद एक नौकरी छोड़ने के बाद कुछ और कर लेंगे लेकिन कमाएंगे ताउम्र, पूरी जिंदगी भर हमें पैसे कमाने हैं। और एंटरप्रेन्योरशिप ये मेरे ख्याल से एक बहुत ही अब रिस्पेक्टेड कैटेगरी में आने लग गया है कि अगर आप एक स्टार्टअप में काम कर रहे हैं तो वाह, बहुत अच्छी बात है, आपने अपनी जिंदगी में कुछ किया है, मतलब 9 to 5 या दूसरी तरह की जॉब्स के मुकाबले। इससे कैसे हम डील करें?
एक तो जो समाज में बहुत बड़ा परिवर्तन है, हजारों साल तक हमारे समाज में और शायद विश्व के बाकी सब समाज में हुआ होगा कि आपकी रिटायरमेंट सिक्योरिटी थी आपके बच्चे।
हाँ,
बच्चे बहुत सारे थे और उसमें ऐसा था कि अगर जब भी आप वृद्ध हो जाएंगे, आप बूढ़े हो जाएंगे, तो उस समय में आपके बच्चे आपका ध्यान रखेंगे और नेक्स्ट जनरेशन में यही सोच रही कि हमारे बच्चे हमारा ध्यान रखेंगे, उसके बाद वाली जनरेशन हमारे बच्चे हमारा ध्यान रखेंगे।
बिल्कुल, हाँ,
ये शायद हमारी अभी पहली जनरेशन जहाँ आई है जहाँ पर वो चीज़ बदल रही है कि मेरे को मेरे रिटायरमेंट के लिए मेरे को ही कुछ करना है, because नेक्स्ट जनरेशन में ज़्यादा परिवार ही नहीं है, परिवार ही बहुत छोटा है और वो परिवार को भी उनको अपनी चिंता करनी होगी, उनको अपना घर बनाना होगा, तो मुझे करनी है।
ओके, हाँ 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 हाँ,
तो कई बार जैसे हम लोग आपस में बात करते रहते हैं कि भाई अगर एक बच्चा है दूसरा बच्चा साथ में बड़ा करते रहो, वो है SIP के जरिए म्यूचुअल फंड वाला बेटा या बेटी, कुछ भी बोले आपको, सो वो बेटा या बेटी को पाल लेना साथ में बहुत ज़्यादा जरूरी है। एक बेटे या बेटी को पाल रहे हो बट ये भी साथ में बहुत जरूरी है, नहीं तो वृद्धावस्था में मुश्किल हो सकती है।
मुश्किल होगी।
Because हो सकता है ये साथ दे या नहीं दे, लेकिन वो वाला तो हमारा स्टेटमेंट आपका पक्का साथ देगा।
हाँ। स्वरूप, आपका अनुभव क्या कहता है इसमें?
नहीं, I think काफ़ी चेंजेस आ रही हैं। तो दो चीज़ जो मिसिंग है शायद उसका थोड़ा बढ़ेगा।
हाँ
Two areas which I am very concerned about, one Navneet भाई जस्ट सेड is retirement का रिक्वायरमेंट कितना है लोगों को थोड़ा कम, वो मैथ्स दिख नहीं रहा है।
हाँ हाँ,
Third one is women investing. See, 80%, I shouldn't say this, but 80% of women will live longer than men.
women investing totally. Hmm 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 hmm
And सबसे ज़्यादा ज़रूरत पैसा एक्चुअली the girl child को चाहिए rather than the boy. तो पहले ही if he passes away, good for him, right?
हाँ,
Honestly speaking. तो while they have all this in mind, इस पे अगर थोड़ा हम लोग चर्चा ज़्यादा करें, the requirement of the money, क्योंकि the public enemy number one is inflation and lifestyle inflation, nothing else, right?
हम्म hmm, बिल्कुल सही। हम्म
ये उनको पहचान है, बट पहले पहले कभी ना when you start working you cater to your aspirations more than your needs.
हम्म हम्म, वो प्रॉब्लम है।
दो दो निवेश कर रहे हैं, just to take this discussion forward, उस दिन मेरा बेटा रुद्राक्ष उसका नाम है, समझा रहा था, कुछ करियर ज्ञान दे रहा था कि पहले कुछ 5 साल में अपने अगर इन्वेस्ट कर लेंगे ना, वो कंपाउंड कर जाएगा।
हम्म हम्म,
First 5 years you should invest. So knowledge है, but to divert their knowledge because they can absorb.
हाँ, या
थोड़ा अगर सुझाव कर दे, it will be like Sandeep rightly said, not only will be good for them, it will be great for the economy, financial assets के तरफ। सो मेरा ये थोड़ा डिस्कनेक्ट है उनके साथ।
हाँ
लाइफ दिख रहा है बट एंड जब पैसा एक्चुअली लगेगा और लोग ज्यादातर लोग ज्यादा जिएंगे, वो थोड़ा एक डिफरेंस इन my opinion है।
बिल्कुल। Nilesh sir, reality check की कमी है मेरे ख्याल से। एस्पिरेशंस तो बहुत ज्यादा हैं, लेकिन उससे पहले अपनी जरूरतों का आपको ख्याल रखना है।
सो जो नवनीत और स्वरूप ने कहा वो एक भारत है, दूसरा एक भारत और भी है।
ओके, हाँ
फॉर एग्जाम्पल, जैसे नवनीत ने कहा 25 करोड़ लोग गेमिंग खेलते हैं, उसमें से 24 करोड़ नुकसान करते होंगे।
हाँ, हाँ,
कई लोग क्रिप्टो में, NFT में जाके खेल रहे थे, 99% ने नुकसान किया होगा।
बिल्कुल।
सेबी की खुद की स्टडी कहती है कि F&O trading में जो लोग ट्रेड करते हैं अपना फ्यूचर और ऑप्शन दोनों बर्बाद करते हैं। तो एक बहुत बड़ा वर्ग है जो रातों रात अमीर बनना चाहता है और जिसके पास वो संयम की कमी है जिससे वो लंबे समय के लिए निवेश कर सके।
हाँ,
मैं खुद यहाँ पे पीछे आर्टिकलशिप किया था फोर्ट चैम्बर्स ए में, और 87 टू 91 मेरी आर्टिकलशिप चली थी।
हाँ,
तो दोपहर को खाने के बाद चक्कर काटने आते थे यहाँ पे, ये रिंग में आवाज़ होता था, नीचे से सोचते थे कि यहाँ पे ये आवाज़ क्यों आ रही है।
अच्छा,
फिर पता चला यहाँ पे आप ट्रेडिंग करो तो रातों रात अमीर बन सकते हो। तो मैंने भी वही सारी गलती की जो आज का युवा वर्ग कुछ हद तक कर रहा है।
अच्छा,
तो एक बाजू देखें तो बहुत मैच्योर्ड, डिसिप्लिन, अवेयर इन्वेस्टर्स बन रहे हैं और दूसरी बाजू स्पेक्यूलेटिव ट्रेडर्स भी बन रहे हैं। हमें इन सारे लोगों को यहाँ पे लाने की ज़रूरत है और वहाँ पे ET Swadesh जैसे चैनल का बहुत बड़ा योगदान रहता है।
हाँ,
आपको लोगों को ट्रेडर से इन्वेस्टर, स्पेक्यूलेटर से निवेशक बनाना है।
बिल्कुल बिल्कुल, वही कोशिश है हमारी, उसी को लेके इस तरह की मुहिम जहां पर आप सभी का सहयोग हमेशा हमारे साथ रहता है। तो दोनों नहीं कर सकते हमारे युवा, जोखिम उठा के स्पेकुलेशन भी कर सकते हैं और जब निवेश की बात है तो निवेश भी कर सकते हैं, दोनों भी तो किया जा सकता है ना संदीप, उसमें बैलेंस कैसे है?
इसको कंबाइन करके मैं आंसर देता हूँ। जो आपने पेंशन की बात करी, रिटायरमेंट की बात करी, देखिए म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री हमारे लिए, मेरे लिए नई है।
हाँ हाँ
मैं इंस्टीट्यूशन वाला आदमी था, सिर्फ इंस्टीट्यूशन से डील करता था, इन लोगों को हम लोग सर्विस करते थे, मैं ब्रोकर भी रह चुका हूँ, ओके, रिसर्च क्या करते थे।
हाँ
मैं एक चेंज देखा आज के, बड़ा परिवर्तन देखा आज के समाज में कि हमारे पास जो रिटायर्ड लोग आते हैं तो वो बोलते हैं मेरी कैपिटल है, वो पर्सपेक्टिव चेंज हो गया।
हाँ,
पहले वो बोलते थे मेरी रिटायरमेंट की सेविंग है, इसको मैं कैसे डिप्लॉय करूं कि मेरी आगे का खर्चा चलता रहे।
आज लोगों का माइंडसेट है, बहुत लोगों का माइंडसेट है कि ये मेरी कैपिटल है, वो नई जिंदगी स्टार्ट करते हैं, ये मेरा कैपिटल है, इससे मैं क्या बिजनेस कर सकता हूँ इन्वेस्टमेंट के फॉर्म में। उस तरह का एक एनवायरनमेंट इस कंट्री में बिल्ड हो गया है।
हाँ,
ओके, और ऑब्वियसली लास्ट कई सालों में रिटर्न्स भी बहुत आए हैं, तो लोगों को एक पर्सपेक्टिव मिला कि हमको अपनी जो जमा पूंजी है उसको कैसे मल्टीप्लाई करना है। ओके, और हमारा एमफी का म्यूचुअल फंड का एक कैंपेन भी बहुत बड़ा रोल प्ले किया कि भाई म्यूचुअल फंड सही है।
बिल्कुल।
उस कैंपेन से बहुत लोग जुड़े। मुझे ऐसा लगता है इसके तरह कैंपेन इंश्योरेंस वालों को भी करना चाहिए कि लोगों को वो भी एक इंपॉर्टेंट सेगमेंट है हमारे इंडस्ट्री का। तो वो एक चेंज जो हमने देखा शायद मैंने पहले कभी नहीं देखा। ओके, और जो नीलेश भाई ने बात करी कि हमको जो रेगुलेटरी बॉडी आके हमको समझाती है सेबी का ये इश्यूज हैं डेरिवेटिव्स का, मैं बिल्कुल बोलता हूँ कि कहीं ना कहीं आपके चैनल के माध्यम से लोगों को समझ में आना चाहिए कि इसमें 99% लोग, 98% लोग लॉस ही करते हैं। ओके, अगर इस तरह की सेविंग जो कहीं म्यूचुअल फंड के थ्रू वापस आए तो सिस्टम में तो मल्टीप्लायर इफेक्ट आता ही है, उनकी लाइफ भी चेंज हो जाती है। और ये जो माइंडसेट है ना, जैसे आज हम लोग बोलते हैं कि इंडिया को कुछ बदल गया है, समथिंग हैज चेंज, तो पूरा इंडिया वो एक इन्फ्लेक्शन पॉइंट पे है जहां पे लॉन्ग टर्म बुल रन दिखता है। Okay, I am not talking about 2 दिन का 4 दिन का व्यू, बट एक स्ट्रक्चर बुल रन दिखता है जो डिकेडल दिखता है। उस तरह का अपॉर्चुनिटी अगर लोगों के दिमाग में बैठाया जाए कि ये स्ट्रक्चर्ड बुल रन है, इंडिया बाय ऑन डिप्स है for a longer period time, तो ये मैसिव वेल्थ क्रिएशन अपॉर्चुनिटी है।
बिल्कुल।
काफी लोगों ने समझ लिया है। मैं जैसे हर बार बोलता हूं कि हर बुल रन का एक लीडरशिप होता है। 2003 से मैं कई फोरम पे बात बताई कि 2003 से हमने मैथमेटिकली देखा कि FIs आए थे, तो उन्होंने मैक्सिमम पैसा बनाया कि उनका M2M आता गया और वो एक्सपैंड करते गए। 2008 के बाद अगर हम देखें, 2009 से जो बुल रन चालू हुआ वो HNI family office driven था, उन्होंने बहुत पैसा बनाया, M2M उनका आया, वो उस बुल रन के वो लीडर थे।
हाँ,
पोस्ट कोविड अगर बुल रन जो आया उसमें रिटेल लीडर है, वो ड्राइविंग सीट पे है।
बिल्कुल बिल्कुल।
जब HNI family office institution ने गिव अप मार दिया था, कोई भी कारण से उसने इन्वेस्टमेंट किया, उसका M2M आया, तो आज भी देखिए बाजार 15-20% करेक्ट होता है, इंडिया निवेशक आता है, हम लोग देखते हैं हमारा फ्लो बढ़ जाता है।
हाँ,
जिस दिन मार्केट फॉल ज्यादा होता है, कल गिरा था तो फ्लो ज्यादा आया एक हफ्ते के एवरेज से, तो वो एक बड़ा चेंज देखने को मिला। और अगर इस बुल रन का लीडर रिटेल निवेशक है तो आप सोचो उसका बेस कितना बड़ा है, तो इसका बुल रन का लेग्स बहुत बड़े हैं।
बेस कितना बड़ा होगा, राइट।
तो ये कई डिकेडल अपॉर्चुनिटीज को मैं बोलता हूं, it can last for next half century type, उस तरह का बिग पर्सपेक्टिव। अगर वो पर्सपेक्टिव हम लोग को समझ में आ जाए तो एक लाइफ टाइम अपॉर्चुनिटी है, चाहे म्यूचुअल फंड के थ्रू हो, ऑब्वियसली ये बेटर ऑप्शन है।
बिल्कुल। हाँ,
डायरेक्ट इक्विटीज में लोगों को समझ में आना चाहिए उनका रिस्क एपेटाइट कितना है, उनका इन्वेस्टमेंट होराइजन कितना है। म्यूचुअल फंड में थोड़ा एक्सपर्ट लोग हैं, वो उनके लिए अच्छे से कर पाते हैं। तो एक अपॉर्चुनिटी है जो आपके चैनल के माध्यम से अगर लोगों को हम इसको बता पाएं, और जो चेंज मैंने आपको रिटायरमेंट लोगों को देखा, अगर ये चेंज को हम इनकलकेट कर पाएं, ओके, वो बहुत बड़ा मूव होगा।
बिल्कुल बिल्कुल। इसी बदलते भारत की ओर हम सब आगे भी बढ़ रहे हैं और समय भी समाप्त हो गया है, लेकिन जाते जाते क्योंकि स्वदेश इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो की बात हो रही है, अब ऐसे में।